27 मई 1941 को जर्मन युद्धपोत बिस्मार्क एक भयंकर गोलाबारी में डूब गया, जिसमें उसके 2200 चालक दल के सदस्यों में से केवल 118 जीवित बचे। लेकिन जब एक ब्रिटिश विध्वंसक कैदियों को लेने आया तो उन्हें एक अप्रत्याशित उत्तरजीवी मिला, एक काले और सफ़ेद रंग की बिल्ली एक तैरते हुए तख्ते से चिपकी हुई। अगले कई महीनों तक इस बिल्ली ने चूहों का शिकार किया और ब्रिटिश मनोबल बढ़ाया, जब तक कि एक दिन एक अचानक टॉर्पीडो के हमले के कारण जहाज़ बिखर कर डूब गया। लेकिन चमत्कारिक ढंग से बिल्ली को तब भी कुछ नहीं हुआ। उसका उपनाम अनसिंकेबल सैम रखा गया। वो बचाए गए चालक दल के साथ जिब्राल्टर गया और उसने तीन और जहाजों पर जहाज़ बिल्ली के रूप में काम किया, जिनमें से एक और जहाज़ नाविकों के बेलफास्ट होम में अवकाश ग्रहण करने से पहले डूब गया था। कई लोग बिल्लियों को सेवा करने वाले नाविकों या किसी भी प्रकार के सहकारी साथी के रूप में नहीं सोच पाते हैं, लेकिन बिल्लियाँ हज़ारों सालों से मनुष्यों के साथ काम कर रही हैं। जितना हम उनकी मदद करते हैं, वे उतनी ही हमारी मदद करती हैं। तो ये एकांत प्रिय जीव जंगली शिकारी से नौसेना अधिकारी और फिर हमारे सोफों तक कैसे पहुँचे? आधुनिक घरों में पाए जाने वाली बिल्लियों के पालतू बनने का सफ़र लगभग दस हज़ार वर्षों से भी पहले नवपाषाण कालीन युग की शुरुआत में फर्टाइल क्रेसेंट में देखा जा सकता है। लोग प्रकृति को अपनी इच्छा के अनुसार मोड़ना सीख रहे थे। किसान अपनी खपत से कहीं अधिक भोजन का उत्पादन कर रहे थे। इन नवपाषाण किसानों ने अपने अतिरिक्त अनाज को बड़े गड्ढों और छोटे मिट्टी के साइलों में जमा किया। लेकिन भोजन के इन भंडारों ने कृंतकों की भीड़ को आकर्षित किया। साथ ही साथ उनके शिकारी फेलिस सिल्वेस्ट्रिस लिबिका को भी और उत्तरी अफ्रीका और दक्षिण पश्चिम एशिया में पाए जाने वाली जंगली बिल्ली को भी। ये जंगली बिल्लियाँ तेज, भयंकर, मांसाहारी शिकारी थीं और वे आज की घरेलू बिल्लियों के आकार और उपस्थिति में काफ़ी समान थे। मुख्य अंतर ये है कि प्राचीन जंगली बिल्लियाँ अधिक शक्तिपूर्ण थीं, उनके कोट धारीदार थे, वे अन्य बिल्लियों और मनुष्यों के प्रति कम सामाजिक थे। कृंतक संक्रमित अन्न भंडारों में शिकार की प्रचुरता ने इन आमतौर पर एकांत प्रिय जानवरों को आकर्षित किया और जिस तरह जंगली बिल्लियों ने भोजन के दौरान मनुष्यों और अन्य बिल्लियों की उपस्थिति को सहन करना सीखा, हमें लगता है कि किसानों ने भी उसी तरह मुफ़्त कीट नियंत्रण के बदले बिल्लियों को सहन करना सीख लिया। ये रिश्ता इतना फ़ायदेमंद था कि बिल्लियों ने अनातोलिया से यूरोप और भूमध्य सागरीय क्षेत्र में नियोलिथिक किसानों के साथ प्रवास किया। नाशक जीव सात समुद्रों का एक प्रमुख संकट था। वे प्रावधानों को खा लिया करते थे और रस्सियों को कुतर देते थे, इसलिए बिल्लियाँ लंबे समय से आवश्यक नौकायन साथी बन गई थी। जब बार बार सफ़र करने ये एनाटोलियन बिल्लियाँ रवाना हुई, लगभग उसी समय मिस्र के लोगों ने अपनी स्थानीय बिल्लियों को पालतू बना लिया। जहरीले सांपों को भगाने, पक्षियों को पकड़ने और चूहों को मारने की उनकी क्षमता के लिए सम्मानित मिस्र की धार्मिक संस्कृति के लिए घरेलू बिल्लियाँ महत्वपूर्ण हो गईं। उन्होंने भित्ति चित्र, चित्रलिपि, मूर्तियों और यहाँ तक कि मकबरों में अपने मालिकों के साथ ममीकृत होकर अमरता प्राप्त की। मिस्र के जहाज़ की बिल्लियों ने जहरीले नदी सांप को खाड़ी में रखते हुए नील नदी को पार किया और बड़े जहाजों में परिवर्तित होने के बाद वे भी एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह की ओर पलायन करने लगे।
रोमन साम्राज्य के समय के दौरान भारत और मिस्र के बीच यात्रा करने वाले जहाज़ मध्य एशियाई जंगली बिल्ली एफ़ एस ओरनाटा की वंशावली को ले जाया करते थे। सदियों बाद मध्य युग में मिस्र की बिल्लियों ने वाइकिंग नाविकों के जहाजों पर बाल्टिक सागर तक यात्रा की और निकट पूर्वी तथा उत्तरी अफ्रीकन दोनों जंगली बिल्लियाँ, जो शायद इस दौरान पालतू बनाई गई, उन्होंने यूरोप भर में यात्रा करना जारी रखा। अंततः ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के लिए रवाना हुए। आज के समय में अधिकांश घरेलू बिल्लियाँ निकट पूर्वी या मिस्र वंश के एफ़ एस लिबिका की वंशज हैं, लेकिन आधुनिक बिल्लियों के जीनोम और कोट पैटर्न का करीबी विश्लेषण हमें बताता है कि कुत्तों के विपरीत जो सदियों से चयनात्मक प्रजनन से गुजर चुके हैं, आधुनिक बिल्लियाँ आनुवंशिक रूप से प्राचीन बिल्लियों के समान हैं और उन्हें अधिक सामाजिक और विनम्र बनाने के अलावा हमने उनके प्राकृतिक व्यवहार को बदलने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं किया है। दूसरे शब्दों में आज की बिल्लियाँ कमोबेश वैसी ही हैं जैसी वे हमेशा से रही हैं। जंगली जानवर, खूंखार शिकारी, ऐसे जीव जो हमें अपने रखवाले के रूप में नहीं दिखते हैं और बिल्लियाँ एवं हमारे लंबे इतिहास को देखते हुए वे गलत भी नहीं हैं। क्वांटम मैकेनिक्स में सबसे अच्छी बिल्ली के बारे में इस वीडियो में बिल्लियों की समान दुनिया की खोज करना जारी रखें और अगर आप सीखना जारी रखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना सुनिश्चित करें।